हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज का ये judgement फिर से एक बार डीवी एक्ट पर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट judgement है। दोस्तों, डीवी एक्ट के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे डेफिनेशंस दी गई हैं। उन डेफिनेशंस में कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं और कई बार बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो कि उन डेफिनेशन से भी परे होती हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा बहुत अच्छे तरीके से बताने वाला हूं कि क्या आपको रिलीफ मिलने वाला है इस judgement से अगर आपके मामले की परिस्थितियां सेम है। दोस्तों देखिए, डीवी एक्ट के अंतर्गत आपने देखा होगा कि पति के अलावा भी बहुत सारे रिश्तेदारों को, पेरेंट्स को इन्वॉल्व किया जाता है और साथ ही डीवी एक्ट के अंतर्गत ये बताया गया है कि शेयर्ड हाउस होल्ड कौन सा होता है। शेयर्ड हाउस होल्ड वो होता है अकॉर्डिंग टू डीवी एक्ट जहां पर जो पत्नी है वो कुछ समय अपने पति के साथ या अपने पति के बिना भी अकेले भी निवास करिए, वो शेयर्ड हाउस होल्ड होता है। तो बहुत सारे मामलों में क्या होता है, पति पत्नी की शादी हुई, एक हफ्ता, पांच दिन या चार दिन वो ससुराल में अपने सास ससुर के साथ रही, उसके बाद वो पति के प्लेस पे चली गई जहां पति नौकरी करता था और वहां ही रहती रही और वहीं पे डिस्प्यूट हुआ और वहीं से अपने मायके चली गई। लेकिन जब डीवी का केस डाला तो उसमें सास ससुर को भी इन्वॉल्व कर दिया, पति को भी इन्वॉल्व कर दिया, ये लॉजिक लगाते हुए कि कुछ समय तो वो सास ससुर के साथ रही है तो वो उसका शेयर्ड हाउस होल्ड हो गया। दोस्तों कानून तो यही है, लिखा हुआ तो यही है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर इस judgement में अलग प्रकार से ऑब्जर्व किया गया जिससे आपके माता पिता रिश्तेदारों को अगर अननेसेसरी डीवी एक्ट में इन्वॉल्व किया जा रहा है तो आप उनको बचा सकते हैं, उनके नाम हटवा सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों ये है, आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। और आपने अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर लें, ताकि जब भी मैं इस चैनल पर इस प्रकार की videos लेकर के आऊं तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों देखिए, इस मामले में क्या था कि पत्नी अपने पति के साथ रह रही थी, कुछ समय वो सास ससुर के साथ रही थी, फिर वो पति के साथ रहने लगी। तो दोस्तों मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की क्या फाइंडिंग थी इसमें कि यदि पत्नी और पति दोनों ने सास ससुर यानी अपने पेरेंट्स का घर पति ने छोड़ दिया और वो अलग रह रहे हैं इस उद्देश्य से कि अपना अलग घर बनाएंगे, अपना अलग घर बसाएंगे और वो अलग रहने लगते हैं, तो डोमेस्टिक रिलेशनशिप का पेरेंट्स के साथ एंड हो जाता है। जबकि जब पत्नी केस डालती है तो वो इस चीज को लेकर आती है कि मेरा वो शेयर्ड हाउस होल्ड था और कुछ समय मैं सास ससुर के साथ रही हूं इसलिए मेरा डोमेस्टिक रिलेशनशिप है। लेकिन यहां मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने यह कहा कि यदि आप कुछ समय सास ससुर के साथ रहीं, उसके बाद आप और आपके पति दोनों उस घर को छोड़ करके अलग घर बसाने के उद्देश्य से दूसरी जगह पे चले गए, उसके बाद वहीं रहने लगे, तो ऐसे केस में डोमेस्टिक रिलेशनशिप का एंड हो जाएगा पेरेंट्स के रेफरेंस में, और फिर आप पेरेंट्स को इन्वॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि जो डीवी एक्ट है उसके अंतर्गत पहली शर्त यह है कि जो कंप्लेनेंट है वो एग्रीव्ड पर्सन होनी चाहिए और दूसरी शर्त यह है कि एग्रीव्ड पर्सन और सभी रिस्पोंडेंट के बीच में डोमेस्टिक रिलेशनशिप होना चाहिए। तो यह मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने माना कि ऐसी परिस्थिति में पेरेंट्स के रेफरेंस में डोमेस्टिक रिलेशनशिप तभी खत्म हो जाएगा जब वो दोनों उस घर को छोड़ करके किसी अन्य घर में रहने लगे, अपना कोई फ्लैट ले लिया है, कहीं अलग अपनी गृहस्थी शुरू कर ली है।
तो ऐसे मामलों में जो पत्नी है वो अलग रह रहे सास ससुर पर केस नहीं कर सकती। ये मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की इसमें फाइंडिंग थी। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट judgement है और आप में से बहुत सारे लोगों के काम आ सकता है, क्योंकि शायद ही कोई ऐसा मामला हो जिसमें डीवी एक्ट डाला गया हो और उसमें बाकी लोगों को इन्वॉल्व ना किया हो, सिर्फ पति को इन्वॉल्व किया हो, सबको इन्वॉल्व कर दिया जाता है। तो दोस्तों ऐसे मामलों में जहां पर झूठा इन्वॉल्व किया गया है, आप इस चीज का सहारा ले सकते हैं, इस judgement को पढ़ सकते हैं। इस judgement का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप पूरा judgement को पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.